बच्चों, आज आप मेरे साथ आपकी पाठ्यपुस्तक बसंत भाग दो के पार्ट दो दादी माँ के अभ्यास प्रश्न हल करने वाले हैं। बच्चों, आप मेरे साथ यह कहानी पिछले भागों में पढ़ चुके हैं, जिसमें आपने हमारे लेखक शिव प्रसाद सिंह जी की दादी माँ के व्यक्तित्व का अध्ययन किया। दादी जी को जाना कि उनकी दादी जी कितनी सरल थी, कितना अच्छा स्वभाव था। तो बच्चों, आज हम इस पाठ पर आधारित अभ्यास प्रश्न हल करेंगे। तो देखते हैं हमारा पहला प्रश्न क्या है और कहाँ से लिया गया है। बच्चों, हमारा पहला प्रश्न कहानी से लिया गया है। देखते हैं क्या है। लेखक को अपनी दादी माँ की याद के साथ साथ बचपन की और किन किन बातों की याद आ जाती है। बच्चों, आपने कहानी बहुत ही ध्यानपूर्वक पढ़ी है। तो बच्चों, आपने देखा होगा कि लेखक को धीरे धीरे अपनी दादी से संबंधित बहुत सारी बातें याद आ जाती हैं, जो कि दादी जी से संबंधित भी होती हैं और गांव से संबंधित भी होती हैं। तो बच्चों, आपको इस प्रश्न के उत्तर में उन सभी बातों का विवरण लिखना है। तो बच्चों, इस प्रश्न को हम इस तरह से हल कर सकते हैं। देखिए, दादी माँ की मृत्यु हो जाने के बाद लेखक को उसकी याद के साथ साथ बचपन की घटनाएं याद आने लगी, जैसे कुंवार माह में तालाब के बदबूदार पानी में नहाना, बीमार होने पर दादी का दिन रात सेवा करना, किशन भैया की शादी के रत जगे में औरतों द्वारा गाए जाने वाले गीत, अभिनय के समय चादर ओढ़कर सोना, रामी चाची की घटना, मुसीबत के दिनों में पिताजी को सांत्वना तथा सहायता आदि की बात एक एक करके याद आ जाती है। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। दादा की मृत्यु के बाद लेखक के घर की आर्थिक स्थिति क्यों खराब हो गई थी? बच्चों, आपने कहानी बहुत ही ध्यानपूर्वक पढ़ी है तो आपको याद आ रहा होगा कि लेखक के जब दादाजी खत्म होते हैं, उनकी मृत्यु होती है, देहांत होता है, उस समय लेखक के पिताजी बहुत सारा कर्ज ले लेते हैं। कर्ज क्यों लेते हैं यह आपको बताना है और आर्थिक स्थिति क्यों खराब हो जाती है यह आपको इस प्रश्न के उत्तर में लिखना है। तो हम इसका उत्तर इस तरह से देंगे। दादाजी की मृत्यु के बाद लेखक के घर की आर्थिक स्थिति इसलिए खराब हो गई थी क्योंकि दादी जी के मना करने पर भी पिताजी ने उनके श्राद्ध में अत्यधिक धन व्यय कर दिया था और जो यह धन था वह उनका खुद का नहीं था, बल्कि यह धन उन्होंने लोगों से उधार लिया था, इसलिए उनकी आर्थिक स्थिति खराब हो गई थी। देखिए, दादी माँ के स्वभाव का कौन सा पक्ष आपको सबसे अच्छा लगता है और क्यों? बच्चों, आपने कहानी बहुत ही ध्यानपूर्वक पढ़ी है तो आपने देखा होगा दादी जी के व्यक्तित्व की बहुत सारी विशेषताएं, बहुत सारी अच्छी बात हमारे सामने निकल निकल कर आई हैं और उनमें से उनके स्वभाव का जो पक्ष आपको अच्छा लगता है वह आपको इसके उत्तर के रूप में लिखना है और बताना है कि वह आपको क्यों अच्छा लगता है? देखिए, दादी माँ के स्वभाव में मुझे उनके द्वारा दूसरों की सहायता करना सबसे अच्छा लगता है। समय असमय पर वे ज़रूरतमंदों की पैसों से सहायता करती थी, समय पर पैसे वापस न मिलने पर डांटती थी और धन्नो की बेटी की शादी जैसे कारज पर कर्ज माफ कर पुनः उसकी सहायता भी कर देती थी। बच्चों चलते हैं आगे, देखते हैं अगला प्रश्न हमारा क्या है। बच्चों अगला प्रश्न हमारा कहानी से आगे से लिया गया है। देखते हैं, आपने इस कहानी में महीनों के नाम पढ़े, जैसे कि कुंवार, आषाढ़, माघ। इन महीनों में मौसम कैसा रहता है लिखिए। बच्चों इस कहानी में हमें हिंदी महीने, हिंदी कैलेंडर के बहुत सारे महीनों के नाम जानने को मिले। उनमें से तीन नाम है कुंवार, आषाढ़ और माघ। तो इस प्रश्न में आपको यह बताना है कि इन महीनों में हमारे यहाँ का मौसम कैसा रहता है। तो बच्चों देखिए, सबसे पहले हम देखेंगे कुंवार के बारे में। यह वर्षा ऋतु का अंतिम महीना कहा जाता है। इस माह में अधिकतर आसमान स्वच्छ रहता है और इस समय न अधिक गर्मी न अधिक सर्दी होती है। फिर देखिए आषाढ़, यह वर्षा ऋतु का पहला महीना होता है। इस माह में भयानक गर्मी पड़ती है और सभी को बेसब्री से बारिश का इंतज़ार रहता है। फिर देखिए माघ, इस महीने में कड़ाके की सर्दी पड़ती है। पछुआ हवाएं सर्दी को और अधिक बढ़ा देती हैं, कभी-कभी पाला भी पड़ जाता है। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अपने अपने मौसम की अपनी अपनी बातें होती हैं। लेखक के कथन के अनुसार यह बताइए कि किस मौसम में कौन-कौन सी चीज़ें विशेष रूप से मिलती है। बच्चों हर मौसम का अपना एक अलग ही आनंद होता है और हर मौसम में अलग-अलग चीज़ें मिलती है। आपको इस प्रश्न में यह बताना है कि किस मौसम में कौन-कौन सी चीज़ें विशेष रूप से मिलती हैं। देखते हैं बच्चों, सबसे पहले हम देखेंगे सर्दी के मौसम के बारे में। सर्दी के मौसम में अधिक सर्दी पड़ती है, गर्मी थोड़ी पड़ेगी सर्दी के मौसम में, सर्दी पड़ेगी। इस मौसम में चाय, कॉफ़ी आदि पीना बहुत पसंद करते हैं। इस मौसम में फलों में सेब, अनार, अमरूद, केले, ताज़ा गुड़, चिड़ा तथा सब्जियों में पालक, बथुआ, मेथी, सरसों, मटर, फूलगोभी, बंद गोभी, मूली आदि अधिक मात्रा में मिलते हैं। फिर देखिए गर्मी, इस मौसम में अधिक गर्मी पड़ती है, इसलिए लोग ठंडे पेय पदार्थों का अत्यधिक मात्रा में सेवन करते हैं। फलों में संतरे, आम, केला, अंगूर, जामुन, लीची, ककड़ी, खीरा, तरबूज, फालसा, खरबूजा आदि तथा सब्जियों में करेला, भिंडी, लौकी, टिंडा, तोरई, टमाटर, कटहल आदि मिलते हैं। अब हम चलते हैं बरसात की तरफ। इस मौसम में वर्षा अधिक होती है। फलों में आम, आलू बुखारा, अमरूद, केला, नाशपाती आदि तथा सब्जियों में पालक, बैंगन, घिया, करेले, टमाटर, तोरई, टिंडा आदि मिलते हैं। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ, देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। बच्चों, अगला प्रश्न हमारा अनुमान और कल्पना पर आधारित है, जिस प्रश्न का उत्तर आपको अपनी कल्पना शक्ति का प्रयोग करते हुए देना है। इस कहानी में कई बार ऋण लेने की बात आई है। ऋण लेना यानी उधार लेने की बात आई है। अनुमान लगाइए कि किन-किन पारिवारिक परिस्थितियों में गांव के लोगों को ऋण लेना होता होगा और यह कहाँ से मिलता होगा। बड़ों से बातचीत करके इस विषय में लिखिए। बच्चों, इस प्रश्न में आपको यह बताना है कि गांव के लोगों को ऋण किस-किस के लिए लेना पड़ता है और वे ऋण कहाँ से लेते हैं। तो बच्चों देखिए इसका उत्तर, गांव में लोगों को इन परिस्थितियों में ऋण लेना होता होगा। परिवार में शादी होने पर वो कर्जा लेते हैं, मृत्यु भोज करने पर भी उनको पैसे उधार लेने होते हैं, बच्चों के नामकरण, यज्ञोपवीत आदि उत्सव पर बैल, भैंस आदि पशु खरीदने पर भी उन्हें पैसा उधार लेना पड़ता है, बीमारी की दशा में भी उन्हें पैसा लेना पड़ता है, मकान बनवाने या जमीन जायदाद खरीदने पर भी उन्हें पैसा उधार लेना पड़ता है। गांव वालों को यह ऋण गांव के सेठ, साहूकार या जागीरदार से मिलता होगा। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ, देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। घर पर होने वाले उत्सवों और समारोहों में बच्चे क्या-क्या करते हैं, अपने और अपने मित्रों के अनुभवों के आधार पर लिखिए। बच्चों, यह प्रश्न आप लोगों के लिए ही है। जब आपके घर में कोई भी कार्यक्रम होता है, किसी भी प्रकार का जीवन, सवामणी, शादी विवाह होते हैं, तब आप क्या-क्या करते हैं, आपको इस प्रश्न के उत्तर में लिखना है। बच्चों देखिए, घर पर होने वाले उत्सवों समारोह में बच्चे नए कपड़े पहनते हैं। आप सभी लोग नए-नए कपड़े पहनते हो, वे स्वादिष्ट व्यंजन खाकर आनंदित होते हैं और जब आप सभी के घर में कोई समारोह होता है तो अच्छे-अच्छे पकवान आपको खाने को मिलते हैं, नाच गान होते हैं, उछल कूद आदि में रुचि रखते हैं और अनेक कामों में वे बड़ों का सहयोग भी करते हैं। जब आपके घर के बड़े व्यक्ति आपको कोई भी काम देते हैं तो आप उन कामों को करते भी हो। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न हमारा भाषा की बात से है। भाषा की बात यानी कि व्याकरण से संबंधित प्रश्न है। नीचे दी गई पंक्तियों पर ध्यान दीजिए। जरा सी कठिनाई पड़ते अनमना सा हो जाता है।
सन से सफ़ेद, समानता का बोध कराने के लिए सा, सी और से का प्रयोग किया जाता है। ऐसे पांच और शब्द लिखिए, उनका वाक्य में प्रयोग कीजिए। बच्चों, यहाँ पर जो सी, सा और से है, इन शब्दों का प्रयोग समानता को प्रकट करने के लिए, समानता बताने के लिए किया जाता है। आपको इस प्रश्न में क्या करना है, ऐसे पांच शब्द ढूंढकर लिखने हैं और फिर उनका वाक्यों में प्रयोग करना है। तो बच्चों, इस प्रश्न को हम ऐसे हल करेंगे। देखिए, लोहा सा गर्म शरीर। देखिए, तेज बुखार चढ़ने से उसका शरीर लोहा सा गर्म हो गया, यानी लोहे के समान शरीर को गर्म बताने के लिए सा का प्रयोग किया गया है। पानी सा पतला, इसमें दूध को पानी के समान पतला बताने के लिए पानी सा पतला शब्द का प्रयोग किया गया है। देखिए, आजकल तो दूध पानी सा पतला आ रहा है। पत्थर से कठोर, उसका हृदय पत्थर से भी ज़्यादा कठोर है। सागर सा गहरा, गांधी जी का चिंतन सागर सा गहरा था। रुई सा मुलायम, यह कपड़ा रुई सा मुलायम है। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ, देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। कहानी में छू छू कर ज्वर का अनुमान करती, पूछ पूछ कर घर वालों को परेशान कर देती जैसे वाक्य आए हैं। किसी क्रिया को जोर देकर कहने के लिए एक से अधिक बार एक ही शब्द का प्रयोग होता है। जैसे वहाँ जा जाकर थक गया, उन्हें ढूंढ ढूंढ कर देख लिया। इस प्रकार के पांच वाक्य लिखिए। बच्चों, किस प्रकार के पांच वाक्य लिखने हैं जिसमें कि क्रिया को जोर देकर कहने के लिए एक से अधिक बार एक ही शब्द का प्रयोग किया गया है। तो बच्चों देखो, इसका उत्तर इस तरह से होगा। पहला है लिख लिख कर, वह लिख लिख कर थक गया। फिर देखिए, रो रो कर, बच्चा रो रो कर सो गया। देखिए, खा खा कर, मुफ्त का भोजन खा खा कर वह मोटा हो गया। उड़ उड़कर, चिड़िया उड़ उड़कर थकने से घोंसले में बैठ गई। देख देख कर, वह चित्र को देख देख कर हार गया पर उसे समझ में नहीं आया। बच्चों, आज आपने मेरे साथ आपकी पाठ्यपुस्तक बसंत भाग दो के पाठ दो दादी माँ पाठ के अभ्यास प्रश्न हल किए। बच्चों, मुझे पूरा विश्वास है कि आपको इन सारे प्रश्नों के उत्तर बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गए होंगे। अब आपको इन प्रश्नों के उत्तर याद करने में बिल्कुल भी कठिनाई नहीं होगी। धन्यवाद बच्चों।